मैं भारत को भारती अता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगा हूँ अभी जितना मैंने कहा उसमें कोई शंका हो समाधान हो प्रश्न हो जरूर पूछे तुलसी के पत्ते का ध्यान ये रखिये कि दाथ से चवाना नहीं कभी दे क्योंकि उसमें बहुत अधिक मात्रा में पारा होता है दाथ से चवाएंगे तो दाथ कमजोर पर जाएंगे इसलिए तुलसी के पत्ते खाना है तो चूसते रहिए और थोड़ी देर चूसते चूसते उसको निगल जाए अंदर जाने की केले में कापूर बहुत मामूली एक कापूर जिसको आप पूजा में उप्योग करते हैं उसके चार पाँच हिस्से कर दीजे एक हिस्सा एक केले बहुत मामूली बारी केक दारी दिखता नहीं जनम से तो आप मुझे कल उसको दिखाईए कहा हैं तो मेरा फोन नंबर और पता उनको दे दीजिए वो मुझे संपर्ख करें एक बार मैं देख लूँ तो फिर पता सकता है और कोई प्रश्न पूछे जी जियान नहीं रहता है जिनको भी बच्चों को ये शिकायत है अक्सर बच्चों को ये शिकायत होती है कि रात में बिस्तर में लगवी कर देते हैं तो इसकी सबसे अच्छी आउशद है खारिक खारिक खजूर को दूद में डालिए एक गिलास दूद में तीन चार खजूर डालिए इसको उबालिए दूद को उबाल के ठेंडा करिए फिर बच्चों को कहिए कि वो जो खजूर है उसको चबा के खाएं और उसी दूद को पी लें रात को सोते समय तो अगर 15-20 दिन सपत आपने कर दिया तो बच्चों को लंगवी रात में होना बंदो जाए बिस्तर के होना बंदो जाए जी दोनों में से जो मिले खजूर मिले तो खजूर खाईए खारिक मिले तो खारिक खाईए और खजूर और खारिक ना मिले तो छुवारा छुवारा समझते हैं सूखा हुआ बाजार में आता है न किसमिश के जैसा छुवारा सूखा हुआ आता है खारिक बोलते हैं, ठीक है, तो वो ले लिए, और कोई प्रश्न पूछे, नाक से, जिनको भी नाक से बहुत पानी जाता है, उनकी दो आउशदी है, एक में पहले बता चुका हूँ, कि उनको दही में चूना मिलाके खिलाई है, रोज 100 ग्राम दही, एक ग्राम चूना, 15-20 दिन में ठीक हो जाए, दूसरे उनकी आउशद है, कि गाय का तूप रात को नाक में डाली है, सोते समय, एक एक थेम, जोनों नाक में, तो तीम दिन के बाद ही पानी जाना बन दो जाए, गाय का तूप, सर्दी बहुत होती है, छी बहुत आती है, नाक से पानी निकलता है, ऐसे किसी भी मरीज को, एक एक थेम, गाय का तूप, रात को सोते समय, नाक में डाल दीजाए, नीद बहुत अच्छी आएगी, और नाक से पानी निकलना, छीक आना, सर्दी, ये सब बंदो जाए, देखिए, मैं आपको एक छोटी सी जानकरी दे दू, कि हमारे मस्तिश्क में ऐसा एक हिस्सा है, जहां तक कोई दवा नहीं पहुंचते, ना होमियोपैथी की, ना ऐलोपैथी की, ना आयुलोपैथी की, किसी भी तरह की दवा, मस्तिश्क के कुछ एक हिस्से तक कभी भी नहीं पहुंचते, लेकिन गाय के तूप की ताकत ये है कि वो मस्तिश्क के हर हिस्से तक पहुंच जाता है हर हिस्से तक पहुंच जाता है ये अधूत है इस पर अभी रिसर्च कर रहे हैं हम लोग कि ऐसा क्या है गाई के तूप में जो मस्तिश्क के उस हिस्से तक भी पहुंच जाता है जहां तक कोई और से अच्छा है राथ को नाथ में डाल दीजे एक एक थेम वो दिमाग के वहां तक पहुंच जाता है जहां कोई नहीं पहुंचता है कि बहुत अच्छे परणाम देता है कि आपको जिस आख से नहीं दिखता है उसमें रोज गाय के मूत्र का एक एक थेम डाली है तीन-चार महीने सतत दाली है फिर मुझे बताई है और कोई प्रश्ण जी कर रात को सोते समय बहुत खर्राते भरते हैं उनकी भी यह और शद है क कि उनको गाय का तू पेटेत्यम नाकमर के बाद खर्राटे बंद हो जाए एक ही दिल लगेगा दूसरे दिल से खर्राटे आएंगे ही में जिनको परलिसिस का जट्का आया हुआ है शरीर के किस अंग में आया है वो देखिए लेफ्ट या राइट तो राइट में अगर पर कि नात में डावे माजू की नात में गाय का तूंप डाले है राइट में है तो लेफ्ट में डाली है लेफ्ट में तो राइट में त्थी चार महीने सवेट तूप करे लिए ओए